हेलो दोस्तों, आप लोग को स्वागत है अपना चैनल raushan tutorial पर और मैं हूं आप लोग के साथ रोशन कुमार। आज के वीडियो में हम लोग क्षेत्रफल पे जितना प्रश्न होता है वो पूरा ख़त्म करेंगे एक ही वीडियो में, जो कि एसएससी रेलवे हर एक एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो आयत क्या होता है? तो आयत का जो होता है लंबाई और चौड़ाई दोनों अलग-अलग होता है, ठीक है। तो आयत का क्षेत्रफल जो होता है लंबाई गुने चौड़ाई होता है। आयत का जो परिमाप होता है दो गुने लंबाई प्लस चौड़ाई होता है, ठीक है। यदि परिमाप ऐसे भी कह दे तो क्या करेंगे, आगे ई वाला एक भी जोड़ेंगे, फिर एक बी वाला एल, इसको मान लिया कि एल है, ठीक है, और इसको मान लिया कि बी है, तो फिर ये एल आई बी, तो क्या हो गया, दो बार एल और दो बार बी आया ना, तो आयत का परिमाप कितना हो जाएगा, दो गुने एल प्लस बी। तो आयत का विकर्ण क्या हो जाएगा, यही विकर्ण होता है, ठीक है ना, आयत का विकर्ण यही होता है। तो ये यदि एल है, ये यदि बी है, तो विकर्ण का पाइथागोरस थ्योरम से क्या हो जाएगा, ये जो होगा root under L square plus B square हो जाएगा। चाहे ये भी कोई निकाले तो ये भी वही होगा, होगा ना, ये एल है तो ये भी बी है, तो root under L square plus B square. अब उसके बाद वर्ग आता है, तो वर्ग का जो है भुजा बराबर रहता है, चारों भुजा बराबर रहता है। आ-, आयत में क्या रहता है कि आमने सामने के भुजा बराबर है, आमने सामने की भुजा बराबर है ना, आइए आमने सामने के इधर से बराबर है, ठीक है। अब वर्ग के क्या होता है कि चारों भुजा बराबर होता है, तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा गुने भुजा। अब परिमाप क्या होता है, चार गुने भुजा। अब वर्ग का विकर्ण कितना होता है, तो रूट दो गुने भुजा। कैसे रूट दो गुने भुजा, यही ना विकर्ण होगा। तो इधर यदि ए है मान लिया कि इधर ए है, तो इधर क्या हो जाएगा, रूट अंडर ए square आ प्लस ए square, मतलब कितना, root under two A square, तो टू अंदर रह जाएगा, तो रूट टू गुने ए हुआ ना, रूट टू गुने ए, तो रूट दो गुने भुजा। तो वर्ग का विकर्ण कितना होता है, रूट दो और गुने ये जो भुजा है, चाहे ये भुजा या ये भुजा, सब तो बराबर होता है। और क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा गुने भुजा, और परिमाप कितना होता है, चार गुने भुजा, क्योंकि एक बार ये लेंगे, एक बार ये लेंगे, एक बार ये लेंगे, एक बार ये लेंगे, तो चार बार लेंगे ना भुजा को। अब आता है त्रिभुज। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना हो तो उसके लिए यदि कोई भी त्रिभुज हो, समकोण त्रिभुज हो, सम-, समबाहु रहे, सिम-, समद्विबाहु रहे, कोई भी त्रिभुज रहे, इस फॉर्मूला से हम निकाल सकते हैं। लेकिन हम लोग और फॉर्मूला का यूज करते हैं जल्दी में बनाने के लिए। तो यदि कोई त्रिभुज है, उसका दे दिया कि ई जो है ए है, ई दे दिया कि बी है और ई दे दिया कि सी है, ठीक है। इसका दे दिया कि ए सेंटीमीटर है, ई बी सेंटीमीटर है, भुजा आई सी सेंटीमीटर है। तो अर्ध परिमाप निकालना रहो तो क्या करेंगे कि तीनों भुजा को जोड़ देंगे और बटा दो कर देंगे तो उससे अर्ध परिमाप निकल जाएगा। और क्षेत्रफल निकालना रहे तो रूट अंडर एस आगे अर्ध परिमाप गुने, एक बार एस में से ए घटा देंगे एक भुजा, फिर गुना एस माइनस दूसरा भुजा और फिर एस माइनस सी तीसरा भुजा, ठीक है। तो यही त्रिभुज का ये बेसिक फॉर्मूला होता है। अब हम लोग अगला देखते हैं। यदि समकोण त्रिभुज रहे, समकोण त्रिभुज में क्या होता है, कर्ण के सामने वाला एंगल जो होता है 90 डिग्री होता है। तो समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना रहे तो ये आधार और गुने ऊंचाई वन बाई टू ए गुने बी या आधार गुने ऊंचाई कह सकते हैं। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, समबाहु त्रिभुज का जो रहता है उसका हर एक भुजा बराबर होता है, ठीक है, तीनों भुजा जो क्या है बराबर होता है। तो इसका क्षेत्रफल जो हो जाता है रूट थ्री बटा फोर इंटू भुजा का square. और समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई कितना होता है, तो ऊंचाई क्या है, यही ना है ऊंचाई, तो रूट तीन बटा दो और गुने भुजा, हम कलर यहाँ से बदल रहे हैं, ठीक है। यदि यही ना है तो ऊंचाई क्या है, ये हो गया, आई क्या है, तो ये एक त्रिभुज बन गया ना। तो ऊंचाई निकालने के लिए क्या करेंगे, यही एच है तो रूट तीन बटा दो और गुने भुजा से मल्टीप्लाई कर देंगे। यदि समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना रहे, समद्विबाहु मतलब किसका, जिसका दो भुजा बराबर है, तो उसका करेंगे बी बटा four root under four A square और माइनस बी square, ठीक है। तो ये कैसे होएगा, ये वाला ऊंचाई हो जाएगा, ये यदि बी है तो ये ए है, टांगे तो ऊंचाई निकाल देंगे। अब वन बटा ऊंचाई गुने क्या नीचे वाला कर देंगे, हो जाएगा ना ये और ये, तो उसका क्षेत्रफल आ जाता है बी बटा four root under four A square minus B square. याद रखना है आप लोग को, यदि फॉर्मूला का प्रूफ चाहिए तो हम अब अगला वीडियो में प्रूफ करके आप लोगों को दिखा देंगे। अब आता है बात चतुर्भुज पर। तो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल कर दें, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल कर देंगे तो आधार गुने ऊंचाई कर देंगे, ये जो आधार है अब बटा ये ऊंचाई हो गया इसे। यदि समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल कह दे तो वन बटा दो समांतर भुजा का योग, यदि ये भुजा है और ये भुजा है दोनों का योग और गुने बीच की दूरी, ठीक है। सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल कहते हैं तो वन बटा दो विकर्ण का गुणनफल, विकर्ण का गुणनफल मतलब क्या, एक ये विकर्ण हो गया और एक ये विकर्ण हो गया, तो सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल कहते हैं तो क्या वन बटा दो ये दोनों विकर्ण के गुणनफल।
अब आता है बात वृत्त पे। तो वृत्त का क्षेत्रफल जो होता है पाई आर square होता है। ये पूरा जो है डायमीटर कहते हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक है। और यहाँ ये केंद्र हो गया तो ये इसको रेडियस हो गया, ठीक है। तो क्षेत्रफल जो होता है पाई आई रेडियस आर के square. परिधि जो हो जाता है टू पाई आर, ठीक है, पाई आर ऊपर के हो जाता है, अर्ध पर इसका आई पाई आर इसका हो जाता है टू पाई आर. यदि त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल कह दे तो थीटा बटा तीन सौ साठ इंटू पाई आर square, मतलब क्या थीटा बटा तीन सौ साठ इंटू वृत्त का क्षेत्रफल। अर्धवृत्त का क्षेत्रफल का है तो कितना, यदि पूरा क्षेत्रफल यदि पाई आर square है तो अर्ध मतलब कितना, आधा पाई आर square बाई टू। यदि अर्धवृत्त की परिधि कह दे, अर्धवृत्त के वृत्त की परिधि कितना होता है टू पाई आर, तो अर्धवृत्त की परिधि कितना हो जाएगा, आगे तो पाई आर हो जाएगा, आई जो बीच से कटा है ये भी तो हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा टू आर के बराबर हो जाएगा। जब त्रिज्या है आर के बराबर तो डायमीटर कितना के बराबर हो जाएगा टू आर के बराबर, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन कर रहा है कि एक आयत का क्षेत्रफल 600 वर्ग सेंटीमीटर है। आयत का यदि क्षेत्रफल 600 वर्ग सेंटीमीटर है, आयत का हम लोग क्षेत्रफल क्या जानते हैं, लंबाई और गुणे चौड़ाई होता है। उसके बाद क्वेश्चन कर रहा है कि इसकी लंबाई तथा चौड़ाई तीन अनुपात दो में है, लंबाई और चौड़ाई जो है तीन अनुपात दो में है, तो इसकी परिमिति कितनी है। तो लंबाई चौड़ाई तो क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई ही ना क्षेत्रफल के बराबर होता है। तो क्षेत्रफल हमको दे दिया कितना 600, तो लंबाई गुणे चौड़ाई, तो यहाँ पर थ्री है ये टू है, तो इसको मान सकते हैं कि ये थ्री ए है ये टू ए है, तो तीन ए गुणे टू है सिक्स ए square बराबर छः सौ, तो ए square बराबर कितना हो जाएगा छः से छः खत्म हो जाएगा, तो ए square बराबर सौ, तो ए बराबर दस। तो परिमिति निकालना है, तो परिमिति निकालने के लिए क्या जानते हैं, दो गुणे एल प्लस बी, तो एल कितना हो जाएगा यहाँ से, एल दस गुने तीन हो जाएगा ना, अब ब्रेथ कितना हो जाएगा तो दस गुने दो बीस, तो परिमाप निकालने के लिए क्या हो जाएगा दो गुने एल प्लस बी, मतलब क्या दो गुने तीस प्लस बीस, तो बराबर सौ हो जाएगा, ठीक है, कोई कन्फ्यूजन नहीं है। लंबाई गुने चौड़ाई दे दिया है हम लोग को तीन अनुपात दो में, तो तीन गुने दो है three A into two A, मान लेंगे कि थ्री ए है ये टू ए है, तो तीन ए गुने दो है छः ए square बराबर छः सौ है, तो ए square बराबर सौ है, तो ए बराबर दस आ जाएगा। लंबाई को क्या करेंगे कि दस गुने तीन है, अब बी चौड़ाई को दस गुने बी दो कर देंगे, बीस आ जाएगा। परिमाप निकालने के लिए टू गुने एल प्लस बी हो गया। दूसरा नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि यदि किसी आयत की लंबाई तथा परिमिति सात अनुपात बाईस, आयत की लंबाई तथा परिमिति यहाँ याद रखना है, लंबाई या चौड़ाई का नहीं दे रहा है, लंबाई और परिमिति क्या है सात अनुपात बाईस में है, ठीक है।
के अनुपात में हो तो इसकी लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात क्या होगा। तो पूछ रहे हैं हम लोग को कि लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या होगा। तो यदि परिमाप, परिमाप क्या होता है, दो गुने लंबाई प्लस चौड़ाई, तो कितना दिया है, बाईस दिया है, तो लंबाई प्लस चौड़ाई कितना हो गया, बाईस बटा दो मतलब कि ग्यारह। तो एक बात याद रखना करना है कि जब लंबाई सात है तो चौड़ाई कितना होगा, और लंबाई प्लस चौड़ाई ग्यारह है तो चौड़ाई चार है ना होगा। तो अतः हम कह सकते हैं कि लंबाई अनुपात चौड़ाई जो है सात अनुपात चार है, क्योंकि लंबाई प्लस चौड़ाई टोटल मिला के ग्यारह है ये है, तो लंबाई सात हो गया, चौड़ाई चार हो गया, ठीक है। अब तीसरा नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि उस आयत की परिमिति कितनी होगी, परिमिति पूछ रहा है जिसकी एक भुजा बारह सेंटीमीटर तथा विकर्ण तेरह सेंटीमीटर हो, ठीक है। हम लोग को एक भुजा ई दे दिया बारह सेंटीमीटर, आई दे दिया है तेरह सेंटीमीटर, आई दे दिया कितना बारह सेंटीमीटर। तो एक बात बताइए कि पाइथागोरस थ्योरम से हम ये भुजा निकाल सकते हैं ना, रूट अंडर ए बराबर क्या होता है कि root under L square plus B square बराबर ही विकर्ण होता है। तो इसके निकालने के लिए क्या करेंगे, रूट अंडर इसका square और माइनस इसका square निकल जाएगा ना। तो रूट अंडर कितना तेरह का square और माइनस बारह का square, तो तेरह का square कितना होता है एक सौ उनहत्तर और बारह का square एक सौ चौवालीस, तो एक सौ उनहत्तर में से एक सौ चौवालीस घटा देंगे तो कितना बचेगा रूट अंडर पच्चीस, तो पच्चीस किसका रूट होता है तो पाँच का, तो पाँच आ गया, ठीक है। तो हम लोग को पता चल गया कि ब्रेथ जो है ई बी जो है ई पाँच है और ई है बारह है। तो हम लोग से क्या पूछ रहा है, परिमिति पूछ रहा है ना, तो परिमिति बराबर क्या जानते हैं दो गुने एल प्लस बी, तो दो गुने कितना बारह प्लस पाँच, यही ना, तो बारह प्लस पाँच कितना होगा सत्रह, तो सत्रह दूनी के चौंतीस, तो चौंतीस क्या हो गया आंसर हो गया। अब चौथा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौथा नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि एक आयत की लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात नौ अनुपात पाँच में है, लंबाई तथा चौड़ाई नौ अनुपात पाँच में है। यदि चौड़ाई लंबाई से सोलह मीटर कम हो, यदि चौड़ाई जो है मतलब कि पाँच ए जो है किससे सोलह कम है, किससे लंबाई से, तो पाँच ए माइनस सोलह बराबर है कितना नौ ए के, है ना। तो यदि इधर एक मिनट एक मिनट, ये क्या करा कि एक आयत की लंबाई तथा चौड़ाई कितना है नौ अनुपात पाँच में है, यदि चौड़ाई लंबाई से सोलह मीटर कम हो, मतलब कि क्या दोनों का अंतर सोलह के बराबर है, तो नौ माइनस पाँच कितना चार ए, यदि इसको नौ ए मान लिए कि ये नौ ए है और ये पाँच ए है, तो नौ में से पाँच ए घटाएंगे तो कितना बचेगा चार ए बराबर सोलह है, तो ए बराबर कितना हो जाएगा चार हो जाएगा। तो लंबाई हम कह सकते हैं कि नौ गुने चार छत्तीस हो गया, और चौड़ाई कितना हो गया पाँच गुने चार बीस हो गया। तो हम लोग क्या पूछ रहा है आयत की परिमिति पूछ रहा है, तो परिमाप निकालने के लिए क्या जानते हैं दो गुने लंबाई प्लस बी चौड़ाई, तो दो गुने लंबाई कितना है छत्तीस और चौड़ाई कितना है बीस, तो छत्तीस प्लस बीस कितना होता है छप्पन, और छप्पन दूनी के एक सौ बारह। और इसको इस तरह से भी कर सकते हैं कि लंबाई तो नौ ए है जो है, यदि चौड़ाई लंबाई से सोलह मीटर कम है चौड़ाई जो है लंबाई से सोलह मीटर कम है, मतलब कि नौ ए माइनस सोलह बराबर होगा फाइव ए के, होगा कि नहीं होगा? क्या है ये चौड़ाई है ना, चौड़ाई जो है लंबाई से सोलह कम है, तो है ना, तो इस तरह से भी कर सकते हैं। एंड तो डायरेक्ट ऐसा रहेगा तो दोनों का अंतर बराबर हो जाएगा सोलह के, जितना दे दिए उस तरह से भी निकाल सकते हैं। अब पांचवा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किसी आयत की लंबाई उसके चौड़ाई से एक सेंटीमीटर से अधिक है, ठीक है ना। आयत की लंबाई जो है उसके चौड़ाई से एक सेंटीमीटर अधिक है, मतलब कि लंबाई यदि पाँच है तो चौड़ाई कितना होगा, चार होगा, क्योंकि क्या करा कि किसी आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई से एक सेंटीमीटर अधिक है, यदि बी चार है तो एल कितना होगा, पाँच होगा, इस तरह से है। तथा इसका परिमाप चौंतीस सेंटीमीटर है, परिमाप हमको दे दिया है कितना, दो परिमाप को क्या जानते हैं, दो गुने एल प्लस बी बराबर चौंतीस है, तो एल प्लस बी बराबर कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। तो एल प्लस बी बराबर सात है तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि यदि उसका क्या होगा, चौड़ाई यदि आठ होगा तो लंबाई कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, क्योंकि एक ज़्यादा होना चाहिए। तथा हम कह सकते हैं कि लंबाई कितना है, नौ है और चौड़ाई आठ है, यही ना। तो पूछ रहा है क्या कि आयत का क्षेत्रफल कितना होगा, तो नौ गुने आठ बहत्तर वर्ग मीटर। यदि पूछा कि परिमाप कितना है तो दो गुने और नौ प्लस आठ कर देते हैं तो नौ आठ सत्रह दूनी के चौंतीस हो जाता है, परिमाप पूछ देता तो, ठीक है। अब विकर्ण भी पूछ देता है तो root under L square plus B square कर देते हैं, रूट अंडर नौ का square इक्यासी, आठ का square चौंसठ है, जो भी आता है वो आंसर हो जाता है। अब छठा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। छठा नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि एक आयत का आयताकार खेत के विकर्ण की लंबाई उनतीस मीटर, ये विकर्ण होता है यही, तो उनतीस मीटर है तथा परिमाप बिरासी मीटर है। परिमाप कितना होता है, दो गुने एल प्लस बी, तो एल प्लस बी बराबर कितना हो जाएगा, इकतालीस होगा ना। यदि दो गुना लंबाई प्लस चौड़ाई बिरासी है तो लंबाई प्लस चौड़ाई बराबर कितना होगा, बिरासी बटा दो मतलब कितना, इकतालीस। तो इस खेत का क्षेत्रफल, मतलब हम लोग को क्षेत्रफल पूछा है तो क्षेत्रफल लाने के लिए क्या चाहिए, लंबाई और चौड़ाई। तो हम लोग को पता चल गया कि लंबाई और चौड़ाई कितना है, इकतालीस है। तो I L कितना कैसे पता चलेगा, एल और बी, तो एल और बी तो root under L square plus B square बराबर कितना होगा, उनतीस के। तो सॉल्व करने पर एक ये फॉर्मूला मिल गया हम लोग को यहाँ पर से कि एल प्लस बी इकतालीस के बराबर है, तथा हम कह सकते हैं कि एल इक्कीस है और बी बीस है, तो क्षेत्रफल जो हो जाएगा इक्कीस गुने बीस मतलब कि चार सौ बीस वर्ग मीटर हो जाएगा, ठीक है। आखिर एल इक्कीस हुआ तो बी कितना हो गया, बीस हो गया। और दोनों का निकाल के देखेंगे कि रूट अंडर उनतीस के बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो रूट अंडर इक्कीस का square और प्लस बीस का square, तो इक्कीस का square कितना होता है, चार सौ इकतालीस और प्लस बीस का square चार सौ, तो यहाँ से कितना आ गया, रूट अंडर आठ सौ इकतालीस। तो आठ सौ इकतालीस किसका रूट होता है, उनतीस का होता है, ठीक है। तथा पता चल गया कि लंबाई जो है इक्कीस है और चौड़ाई जो है बीस है।
अब सतवां नंबर क्वेश्चन करा है कि किसी आयताकार भूखंड की लंबाई में बीस परसेंट की वृद्धि है। अब वृद्धि कर रहा है कि बीस परसेंट की वृद्धि तथा चौड़ाई में दस परसेंट की कमी कर दे रहा है। मान ये मान लिया कि लंबाई है, ये चौड़ाई है, ठीक है, तो लंबाई में दस बीस सेंटीमीटर परसेंट का वृद्धि कर दिया और चौड़ाई में दस परसेंट का कमी कर दिया, तो उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत वृद्धि अथवा कमी होगी। अब क्षेत्रफल में कितना प्रतिशत वृद्धि होगा या कमी होगा, तो इसमें क्या करना है हम लोग को कि दोनों में क्या करना है कि एक एक जीरो काट देना है और उसके बाद दोनों को मल्टीप्लाई कर देना है। तब बारह नवा के कितना हो जाता है एक सौ आठ, तो एक सौ आठ कितना सौ से कितना ज़्यादा है आठ परसेंट, आठ ज़्यादा है ना, तो कह देंगे कि आठ परसेंट वृद्धि हुआ। यदि यहाँ पर क्या होता है कि पंचानवे रहता तो सौ से कितना कम है पाँच है, तो हम कह सकते थे कि पाँच परसेंट की कमी हो रही है, ठीक है, इस टाइप से कह देना है। क्या करना है कि आगे दोनों में से एक एक जीरो हटा देना है, उसके बाद दोनों को मल्टीप्लाई कर देना है, और जो भी है सौ से जितना ज़्यादा है तो कह देंगे कि सौ से जितना ज़्यादा रहेगा तो उतना वृद्धि हो रहा है, और सौ से कम रहेगा तो हम कह देंगे कि कमी हो रहा है। आठवां नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि यदि किसी आयत की लंबाई में दस परसेंट वृद्धि तथा चौड़ाई में दस परसेंट कमी कर दी जाए, लंबाई में कितना दस परसेंट की वृद्धि कर दिया गया तो एक सौ दस हो गया, और चौड़ाई में दस परसेंट की कमी, यहाँ से क्या करेंगे तो कह रहा है कि उसके क्षेत्रफल में कितना परिवर्तन होगा, तो एक जीरो से एक जीरो दोनों में एक एक जीरो काट देंगे और उसके बाद दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ग्यारह नवे के निन्यानवे, ठीक है, सौ से कितना कम है एक परसेंट, तो हम कह सकते हैं कि एक परसेंट की कमी है। यदि यहाँ पर एक सौ एक रहता है तो क्या कहते हैं कि इस जो है एक परसेंट की वृद्धि हो रही है। नौ नंबर क्वेश्चन करा है कि एक आयत की लंबाई पचास परसेंट कम कर दी जाए। अब सौ परसेंट में क्या हो रहा है पचास परसेंट कमी कर देता है, पचास परसेंट ना बच रहा है, तथा चौड़ाई में अस्सी परसेंट वृद्धि, मतलब कि क्या सौ परसेंट में अस्सी परसेंट वृद्धि कर दिया जा रहा है तो एक सौ अस्सी हो जा रहा है, तो उसके आयत के क्षेत्रफल में कितना परिवर्तन होगा। तो हम लोग आगे जानते हैं कि दोनों में क्या करेंगे एक एक जीरो काट देंगे तो अठारह पचे नब्बे हो जाएगा, ठीक है, तो सौ से नब्बे कितना परसेंट कम है दस परसेंट कम है, तो हम कह सकते हैं कि दस परसेंट का कमी हो रहा है। अब दस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि एक आयत की लंबाई में पच्चीस परसेंट वृद्धि कर दी जाती है, इसके चौड़ाई में कितने परसेंट कमी, कितने प्रतिशत की कमी की जाए कि क्षेत्रफल में कोई परिवर्तन ना हो। अब कोई कह रहा है कि लंबाई में पच्चीस परसेंट की वृद्धि कर दिया गया तो चौड़ाई में कितना की कमी कर दे कि क्षेत्रफल में कोई परिवर्तन ना हो, यही ना कह रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे कि जितना लंबाई में वृद्धि कर दिया गया पच्चीस परसेंट का वृद्धि कर दिया गया ना, तो ऊपर लिख देंगे पच्चीस अब बटा सौ प्लस पच्चीस और गुने सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे प्रतिशत में लाने के लिए, वही जो आ जाएगा वही आंसर हो जाएगा। तो पच्चीस बटा एक सौ पच्चीस और गुने सौ, तो यहाँ पर बीस परसेंट की कमी कर दी जाएगी तो जो है क्षेत्रफल में कोई परिवर्तन नहीं होगा। यदि यहाँ पर चालीस परसेंट लिखता तो हम लोग लिख देते कि चालीस बटा एक सौ चालीस और गुने सौ प्रतिशत में लाने के लिए, बस जो भी आता वही आंसर हो जाता है। कितने परसेंट का हम कमी कर देंगे तो क्षेत्रफल में कोई परिवर्तन नहीं होगा।
ग्यारह नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि एक आयतकार मैदान की परिमिति 240 मीटर है, परिमाप 240 दे दिया तो लेंथ प्लस ब्रेथ कितना बराबर हो जाएगा, 240 प्लस दो एक सौ बीस के बराबर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन पढ़ेंगे कि इसकी लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात पाँच अनुपात तीन है, लंबाई पाँच है और चौड़ाई तीन है, तो मैदान का क्षेत्रफल कितना है, मैदान का हम लोग को क्षेत्रफल पूछ रहा है। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये भी तो लंबाई और चौड़ाई है ना, तो ये पाँच ए और तीन ए मतलब क्या आठ ए जो है एक सौ बीस के बराबर है, तो ए कितने के बराबर होगा, आठ से इसको काट देंगे तो आठ से कितना मरतबा कटे, आठ एक आठ और बचेगा कितना चालीस, तो आठ बचे चालीस, तो ए बराबर पंद्रह आ जाएगा। तो एल कितना हो जाएगा पंद्रह पचे पचहत्तर और फिर बी कितना हो जाएगा पंद्रह गुने तीन पैंतालीस। तो हम लोग को क्या पूछा है, क्षेत्रफल पूछ रहा है ना, तो क्षेत्रफल के लिए क्या करेंगे, लंबाई गुने चौड़ाई पचहत्तर गुने पैंतालीस, तो तैंतीस सौ पचहत्तर वर्ग मीटर आ जाएगा। कोई कन्फ्यूजन नहीं है। कभी भी अनुपात दिया रहा है पाँच अनुपात तीन है तो इसको मान लेंगे कि फाइव एक्स है या थ्री एक्स है, तो यह क्या है लंबाई प्लस चौड़ाई जो है बराबर है एक सौ बीस के, करके सॉल्व कर लेंगे। अब बारह नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि एक चालीस मीटर लंबे तथा पंद्रह मीटर चौड़े बरामदे को आयताकार पत्थरों से पक्का करना है। एक चालीस मीटर लंबा है, ये चालीस है और चौड़ाई जो है उसका कितना है पंद्रह मीटर है। बरामदे के आयताकार पत्थरों से पक्का करना है, पत्थर से पक्का करना है। यदि प्रत्येक पत्थर का आकार आठ सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर है, मतलब कि ये आठ सेंटीमीटर लंबाई है और चौड़ाई जो है पाँच सेंटीमीटर है मान लीजिए कि, तो इन पत्थरों की संख्या कितनी है, मतलब कि पूछा कि के को पत्थर ऐसा ऐसा लगेगा, तो क्या कर सकते हैं, दो क्या करेंगे इसके लिए कि दोनों बड़ा का क्षेत्रफल और बटा छोटा का क्षेत्रफल। तो बड़ा का क्षेत्रफल कितना, ऊपर मीटर में है नीचे सेंटीमीटर में है, तो सबको सेंटीमीटर में बदलने के लिए क्या करेंगे, सौ से मल्टीप्लाई करेंगे, तो चालीस पहले से था आ दो गो जीरो तो चार हज़ार आ गुने पंद्रह मीटर है तो पंद्रह सौ आ बटा आठ गुने पाँच, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा पंद्रह दो दो चार गो जीरो और पत्थर, तो unit tens hundred thousand ten thousand lakh, देखिए पंद्रह लाख पत्थर लगेगा, ठीक है। तेरह नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि एक कमरे के फर्श का परिमाप नौ उन्नीस मीटर है, परिमाप हम लोग को दे दिया है उन्नीस मीटर तथा इसकी ऊंचाई चार मीटर है, तो इस कमरे के चार दीवारों का क्षेत्रफल कितना होगा। तो क्षेत्रफल यदि निकालना है चार दीवारों के क्षेत्रफल के लिए, तो हम लोग क्या करेंगे कि परिमाप और गुने ऊंचाई कर देंगे। तो परिमाप कितना दे दिया उन्नीस दे दिया, आज ऊंचाई कितना दे दिया चार दिया, तो छिहत्तर वर्ग मीटर जो है उस कमरे का दीवार का क्षेत्रफल है, ठीक है। कोई कन्फ्यूजन नहीं है। यदि वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें।
फोर्टीन नंबर क्वेश्चन करा है कि सोलह सेंटीमीटर लंबे तथा चौदह सेंटीमीटर चौड़े, ठीक है, सोलह सेंटीमीटर लंबा है, ये सोलह सेंटीमीटर है, ये चौदह सेंटीमीटर है चौड़े आयत के अंतर्गत खींचे जाने वाले सबसे बड़े वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा? तो सबसे बड़े वृत्त का क्षेत्रफल क्या हो सकता है? तो एक तरह से इधर से भी मान सकते हैं, तो ये, ये पूरा यदि चौदह है तो ये कितना के बराबर होगा, सात के बराबर होगा ना। ये पूरा चौदह है तो ये कितने के बराबर होगा, सात के बराबर होगा। तब पाई आर square, तब बाईस बटा सात गुने सात, तो एक सौ चौवन वर्ग मीटर होगा। कोई कह सकता है कि हम इधर से भी तो कर सकते हैं, तो इधर से कर देंगे तो वो वृत्त नहीं बन जाएगा, वो पैराबोला बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या पूछ रहा है हम लोग से, वृत्त पूछ रहा है, तो इसके लिए जो छोटा वाला जो भुजा है उसी को हम लोग त्रिज्या मान के लेके चलेंगे। पूरा ये जो क्या है डायमीटर के बराबर है, तो इसका आधा जो होगा क्या होगा, त्रिज्या के बराबर होगा। रेडियस कितना हो जाएगा, सात सेंटीमीटर, तो क्षेत्रफल पाई आर square बाईस बटा सात गुणे सात, तो एक सौ चौवन वर्ग मीटर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि अस्सी मीटर लंबे आयत का क्षेत्रफल उस वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर है जिसकी प्रत्येक भुजा चालीस मीटर लंबी है। तो आयत का क्षेत्रफल क्या जानते हैं, लंबाई गुने चौड़ाई, अब बराबर है। तो क्या कर रहा है कि अस्सी मीटर लंबे आयत का क्षेत्रफल, लंबाई अस्सी दे दिया, चौड़ाई हमसे पूछ रहा है के बराबर जिसके प्रत्येक भुजा चालीस मीटर लंबी है, मतलब कि वर्ग का दे दिया, तो आयत का क्षेत्रफल बराबर होगा, दे रहा है कि वर्ग का क्षेत्रफल है, तो वर्ग का क्षेत्रफल कितना है, भुजा गुने भुजा, तो चालीस गुने चालीस, तो चौड़ाई यहाँ से कितना आ जाएगा, चालीस से कट जाएगा ना, दो मरतबा है, आई फिर दो से बीस मरतबा है, तो चौड़ाई कितना हो गया, बीस मीटर हो गया। अब उसी तरह से सोलह नंबर क्वेश्चन दे रहा है कि किसी वर्ग के क्षेत्रफल, ये वर्ग है के क्षेत्रफल तथा विकर्ण पर बने वर्ग के क्षेत्रफल में क्या अनुपात होगा। अब एक तो वर्ग का क्षेत्रफल है, तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा, भुजा गुने भुजा। यदि मान लिया कि एक है तो एक का square आई विकर्ण पर बन रहा है, तो एक रूट दो का square होगा ना, तो रूट दो का square कितना हो जाता है, दो। तथा हम कह सकते हैं कि एक अनुपात दो में जो है वो दोनों का क्षेत्रफल होगा। आखिर इसका क्या होगा, भुजा का square ही ना होगा, वर्ग का क्या होता है, भुजा का square एक गुने एक तो एक ही होगा। लेकिन यहाँ पर क्या है, विकर्ण पर बना है, तो इसका ये भुजा कितना है, वन रूट दो हो जाएगा, क्योंकि ये एक है तो ये एक है, तो पाइथागोरस थ्योरम से क्या होगा, ये एक रूट दो हो जाएगा, तो इसका सब भुजा एक रूट दो एक रूट दो होगा, तो एक रूट दो का क्या हो जाएगा, square हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा, रूट दो का square कितना होता है, दो, तो हम कह सकते हैं कि एक अनुपात दो में रहेगा। अब सत्रह नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि एक वर्ग के अंतर्वृत्त तथा परिवृत्त के क्षेत्रफल का क्या अनुपात होगा। एक वर्ग के अंतर्वृत्त मतलब कि एक वर्ग में अंदर बन रहा है वृत्त, एक वर्ग के बाहर बन रहा है वृत्त, तो के क्षेत्रफल क्या अनुपात होगा। तो वर्ग के भुजा दे दिया हम लोग को, हम लोग को भुजा क्वेश्चन में गिवन था कि चौदह सेंटीमीटर है। यदि भुजा वर्ग है तो वर्ग का तो चारों भुजा बराबर होता है, तो वर्ग का यदि भुजा चौदह सेंटीमीटर है पूरा ये डायमीटर, तो रेडियस कितना के बराबर होगा, सात सेंटीमीटर के बराबर होगा, क्योंकि व्यास चौदह सेंटीमीटर तो रेडियस कितने के बराबर होगा, सात के बराबर होगा। तो क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, पाई आर square, मतलब क्या पाई बाईस बटा सात गुने सात का square. अब परिवृत्त के बात कर लेते हैं, ठीक है। तो परिवृत्त है तो क्या बनेगा, इसका जो रेडियस होगा वो क्या होगा, डायमीटर के आधा होगा, विकर्ण के आखिर आधा ही ना होगा। यहाँ पर क्या बना था, भुजा पर बना था, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, ये जो त्रिभुज है, ये जो वृत्त है वो किस, इसका क्या है, विकर्ण पे ही है, तो विकर्ण के आधा मतलब क्या, विकर्ण कितना है, चौदह रूट दो के बराबर है, तो रेडियस कितना हो जाएगा, सात रूट दो, तो क्षेत्रफल कितना, यहाँ पर पाई आर square मतलब कि पाई सात का square, तो पाई गुने उनचास, आई पाई सात रूट दो का square, तथा हम कह सकते हैं कि एक अनुपात दो में बनेगा। अब अठारह नंबर क्वेश्चन करा है कि यदि किसी वर्ग की प्रत्येक भुजा में दस परसेंट वृद्धि कर दी जाए तो उसके क्षेत्रफल में कितने वृद्धि हो जाएगी। वर्ग के क्या होता है, सब भुजा बराबर होता है, तो यहाँ पर भी दस परसेंट की वृद्धि कर दिया, यहाँ पर भी दस परसेंट की वृद्धि कर दिया, तो सौ में ही ना वृद्धि करेंगे, तो सौ प्लस दस एक सौ दस, एक सौ दस। तो हम लोग जानते हैं कि निकालने के लिए क्या है, वृद्धि या कमी के लिए एक जीरो एक जीरो आगे हटा देते हैं दोनों में से, और उसके बाद दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ग्यारह गुने ग्यारह एक सौ इक्कीस, तो एक सौ इक्कीस कितना, सौ से कितना ज़्यादा है, इक्कीस परसेंट ज़्यादा है, तो, तो हम कह सकते हैं कि इक्कीस परसेंट की वृद्धि हुई। अब उन्नीस नंबर क्वेश्चन आता है कि दो वर्गों के क्षेत्रफल में में क्या अनुपात होगा जबकि पहले वर्ग के विकर्ण दूसरे वर्ग के विकर्ण से दोगुना है। पहले वर्ग के विकर्ण जो है दूसरे वर्ग के विकर्ण से दोगुना है। यदि ई एक रूट दो है तो ये कितना है, दो रूट दो है, तो क्षेत्रफल क्या होगा, इसका भुजा एक है तो इसका भुजा दो है, तो दो का square एक का square तो चार अनुपात एक का है। अच्छा यदि क्षेत्रफल बराबर क्या होगा, विकर्ण का भी square ही ना होगा, तो यह तो हम कह सकते हैं कि दो रूट दो का square या वन रूट दो का, तो रूट दो रूट दो तो दोनों पर से दो दो खत्म हो जाएगा, तो चार अनुपात एक में जो है दोनों का क्षेत्रफल होगा। बीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि दो वर्गों के क्षेत्रफल में नौ अनुपात सोलह के अनुपात में हो तो उनके परिमाप का अनुपात क्या होता है, क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, भुजा का square, तो भुजा का square जब नौ बटा सोलह है तो भुजा बराबर कितना हो जाएगा, रूट अंडर नौ बटा सोलह मतलब कितना तीन अनुपात चार। तो भुजा का अनुपात कह दे चाहे परिमाप का अनुपात कह दे, बात तो बरोबर है क्योंकि वो भी दो गुने एल प्लस बी होता है, अब भुजा भी क्या होता है, एल होता है या बी होता है, तथा हम कह सकते हैं कि तीन अनुपात चार में। यहाँ पर लिखा हुआ भी है कि भुजा और परिमाप समान रूप से होते हैं।
इक्कीस नंबर क्वेश्चन करा कि अट्ठाईस सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग के अंतर्गत, अट्ठाईस सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग कर है, वर्ग का मतलब क्या, चारों भुजा बराबर होता है, खींचे जाने वाले अधिकतम त्रिज्या के वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा, अधिकतम त्रिज्या, तो इसका रेडियस कितना होगा, यदि व्यास अट्ठाईस सेंटीमीटर, ये पूरा व्यास ही ना है ये पूरा, तो रेडियस निकालना है, तो रेडियस निकालना क्या करेंगे, त्रिज्या निकालने के लिए व्यास बटा दो मतलब क्या चौदह सेंटीमीटर, तो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा पाई आर square बाईस बटा सात गुने चौदह गुने चौदह, तो कितना हो जाएगा, हो जाएगा छः सौ सोलह वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है। अब बाईस नंबर क्वेश्चन करेंगे बारह मीटर भुजा वाले वर्गाकार फर्श पर बीस सेंटीमीटर गुने चालीस सेंटीमीटर साइज के कितने पत्थर लगे। इस टाइप का क्वेश्चन हम लोग देख चुके हैं, उसमें क्या था, आयताकार पथ था, और इसमें क्या है कि पहले वाला जो क्या है वर्गाकार है, तो वर्गाकार के लिए क्या जानता है, लंबाई गुने चौड़ाई, तो बारह मीटर है, बाद में क्या दिया सेंटीमीटर में दिया है, तो बारह मीटर को आगे सेंटीमीटर में बदलने के लिए क्या करेंगे, सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो बारह सौ सेंटीमीटर। तो क्या करते हैं, बड़ा भुजा का दोनों का क्षेत्रफल और बटा छोटा का क्षेत्रफल, जितना आ गया उतना संख्या है उतना ही पत्थर लगेगा, तो बारह सौ गुने बारह सौ और बटा बीस गुने चालीस, तो मतलब यहाँ से पता चल गया कि अठारह सौ पत्थर जो है लगेगा बीस गुने चालीस सेंटीमीटर का। अब तेईस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि एक वृत्त की त्रिज्या तिगुनी करने पर उसकी परिधि अपने पूर्व परिधि से कितने हो जाएगा। तो याद रखना है कि त्रिज्या, व्यास और परिधि जो है सभी समान रूप से बढ़ते हैं। यदि कोई कह दे कि वृत्त की त्रिज्या तिगुनी कर दे तो परिधि भी कितना हो जाएगा, तीन गुना रहेगा। और क्षेत्रफल कह दे तो क्या होता है, क्षेत्रफल हमेशा क्या होता है पाई आर square के फॉर्म में होता है, लेकिन त्रिज्या क्या होता है टू पाई, यदि परिधि कह दे तो टू पाई आर, त्रिज्या कह दे तो आर, और व्यास कह दे तो टू आर. तो आखिर क्या है ये दो आपस में सब तो समान अंक में है, सब जगह क्या है आर आर है, लेकिन क्षेत्रफल में क्या होता है आर का square हो जाता है। तो यदि कोई कह दे कि त्रिज्या इतना है तो व्यास कह दे तो वो बराबर होता है, त्रिज्या व्यास और परिधि आपस में अपने आप में अनुपात में जो होता है बराबर होता है। अब चौबीस नंबर क्वेश्चन का बात आता है कि वर्गाकार रूप से मुड़ी हुई एक इस, एक इस्पात की तार 121 वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्रफल घेरे हुए, इस तार को वृत्ताकार रूप में मोड़े जाने पर वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा। एक वर्गाकार रूप में मुड़ी हुई एक इस्पात के, के तार 121 वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्रफल घेरे हुए, मतलब कि क्षेत्रफल कितना है 121 है, अब वर्गाकार है मतलब क्या भुजा का square बराबर 121 है, तो भुजा यहाँ से कितना पता चल गया ग्यारह मीटर। तो परिमाप हमको निकालना रहे तो क्या करेंगे, परिमाप क्या होता है चार गुने भुजा, तो चार गुने ग्यारह तो चौवालीस सेंटीमीटर। और क्या कर रहा है कि दोनों का परिमाप क्या है बराबर है, एक वर्गाकार रूप में मुड़ी हुई एक इस्पात की तरह एक सौ इक्कीस वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्र हुए, इस तार को वृत्ताकार रूप में मोड़े जाने पर वृत्त का क्षेत्रफल मतलब क्या दोनों का परिमाप सेम है, तो टू पाई आर, वृत्त का परिमाप कितना होता है टू पाई आर बराबर चौवालीस है, तो यहाँ से आर निकाल लेंगे, आर कितना हो जाएगा सात सेंटीमीटर, तो क्षेत्रफल कितना हो जाएगा पाई आर square, तो बाईस बटा सात गुणे सात एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है।
अब पच्चीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि एक वृत्त के क्षेत्रफल का मान इसकी परिधि के संख्यात्मक मान का सात गुना है। एक वृत्त के क्षेत्रफल का मान, वृत्त के क्षेत्रफल कितना होता है, पाई आर square का मान इसकी परिधि के संख्यात्मक मान का सात गुना है, मतलब कि परिधि पाई आर square जो है परिधि टू पाई आर से कितना है, सात गुना है, तो पाई आर square बराबर सात गुना टू पाई आर. तो वृत्त की परिधि कितनी है, तो आर बराबर यहाँ से कितना पता चल गया कि चौदह सेंटीमीटर है, तो परिधि क्या जानता है टू पाई आर, तो दो गुने बाईस बटा सात गुने चौदह, तो अट्ठासी मीटर सॉल्व करके आ जाएगा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि एक वृत्त की परिधि एवं त्रिज्या का अंतर सैंतीस सेंटीमीटर, परिधि एवं त्रिज्या मतलब कि क्या है टू पाई आर, परिधि टू पाई आर होता है और त्रिज्या आर होता है, तो परिधि एवं त्रिज्या का अंतर मतलब कि two pi r minus r बराबर कितना है सैंतीस है। तो क्षेत्रफल पूछ रहा है, तो आगे आर निकालेंगे तो क्षेत्रफल निकल जाएगा, पाई आर square बराबर होता है क्षेत्रफल, तो आर बाहर कर दिए तो दो पाई, तो दो गुने बाईस बटा सात, पाई का मान कितना होता है बाईस बटा सात या तीन पॉइंट एक चार होता है, ठीक है, याद रखना है। तो दो गुने बाईस बटा सात माइनस वन आर कॉमन कर लिए तो यहाँ से बच गया ना टू पाई माइनस वन, तो दो गुने बाईस बटा सात माइनस वन बराबर सैंतीस, तो आर बराबर यहाँ से सात आ जा रहा है कैलकुलेशन करने के बाद। तो क्षेत्रफल हम लोग से पूछा था, क्षेत्रफल क्या जानते हैं पाई आर square, तो बाईस बटा सात गुने सात गुने सात तो एक सौ चौवन वर्ग मीटर। अब यहाँ पर कह रहा है कि एक वृत्त की त्रिज्या में दस परसेंट कमी करने पर इसके क्षेत्रफल में कितना कमी आएगा, तो दस परसेंट कमी मतलब क्या सौ परसेंट में कोई भी चीज़ तो अपने आप में सौ परसेंट होगा, कोई त्रिज्या है कि पाँच सेंटीमीटर है तो अपने आप में तो सौ ही सेंटीमीटर है, तो हन दस परसेंट कमी करेगा मतलब क्या सौ में दस परसेंट कमी करा है तो सौ में से दस परसेंट कमी करा तो कितना तो नब्बे परसेंट दोनों होगा। क्षेत्रफल निकालने क्या होता है रेडियस अब कभी भी बराबर होता है पाई आर गुने आर, तो दोनों क्या होता है बराबर होता है, जैसे भुजा गुने भुजा वर्ग का, तो नब्बे गुने नब्बे, तो हम लोग जानते हैं कि क्या कर रहे हो वृद्धि या कमी निकालने के लिए आगे दोनों जीरो को हटा देते हैं, दोनों में से एक जीरो को काट देते हैं उसका दोनों को गुना कर देते हैं, तो नौ गुने नौ इक्यासी, तो सौ से इक्यासी कितना परसेंट कम है, तो उन्नीस परसेंट कम है, तो कह सकते हैं कि उन्नीस परसेंट की कमी हुई। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि किसी वृत्त के व्यास में बीस परसेंट वृद्धि करने पर, वृत्त के व्यास, व्यास कह दे या क्षेत्रफल कह दे, अच्छा यदि त्रिज्या दे ले रहा था तो क्या होता है, कहते हैं कि पाई आर square, यदि व्यास दिया हुआ रहे तो हम लोग कहेंगे कि पाई व्यास को डी से सूचित करते हैं तो pi d square by four होता है। तो क्या यहाँ पर डी square कह दे चाहे आर कह दे, कोई उसमें तो अंतर नहीं है वृद्धि पे। तो कह रहा है कि यदि किसी वृत्त के व्यास में बीस परसेंट की वृद्धि करने पर इसके क्षेत्रफल में कितने परसेंट की वृद्धि होगी, तो सौ प्लस बीस करेंगे तो एक सौ बीस, एक सौ बीस, यहाँ पर क्या करेंगे एक जीरो एक जीरो दोनों में से हटा देंगे तो बारह गुने बारह एक सौ चौवालीस, तो सौ से कितना एक सौ चौवालीस ज़्यादा है तो चौवालीस परसेंट, हम लोग कह सकते हैं कि चौवालीस परसेंट की वृद्धि हुई।
उनतीस नंबर क्वेश्चन करा कि यदि किसकी वृत्त की परिधि में पचास परसेंट की वृद्धि, अब परिधि भी तो अरे हम लोग पहले के क्या जाने कि त्रिज्या कह दे या व्यास कह दे या परिधि कह दे में समान परिवर्तन होता है। तो यदि किसी वृत्त के परिधि में पचास परसेंट वृद्धि कर जाए तो उसके क्षेत्रफल में कितना प्रतिशत, तो डेढ़ सौ, सौ प्लस पचास, डेढ़ सौ गुने डेढ़ सौ, एक जीरो एक जीरो हटा देंगे दोनों में से, पंद्रह गुने पंद्रह दो सौ पच्चीस, तो हम कह सकते हैं कि एक सौ पच्चीस परसेंट के वृद्धि हुई, क्योंकि सौ से दो सौ पच्चीस कितना ज़्यादा है, एक सौ पच्चीस से ज़्यादा ना है। अब तीस नंबर क्वेश्चन करा कि एक पहिए का व्यास अट्ठाईस मीटर है, पहिए का व्यास अट्ठाईस मीटर है, पाँच सौ चक्कर लगाने में कितनी दूरी तय करेगी? दूरी, दूरी तय करने के लिए क्या मतलब कि कितना चक्कर लगा रहा है इंटू परिधि, परिधि के बराबर चक्कर लगाएगा, क्षेत्रफल के बराबर थोड़े लगाएगा। तो यदि व्यास अट्ठाईस सेंटीमीटर तो त्रिज्या निकालने के लिए क्या करेंगे, व्यास बटा दो तो अट्ठाईस बटा दो चौदह मीटर, दूरी बराबर क्या चक्कर गुने परिधि, तो पाँच सौ चक्कर, तो पाँच सौ गुने परिधि कितना होता है टू पाई आर, तो परिधि टू पाई आर, तो दो गुने बाईस बटा सात और गुने चौदह, रेडियस तो चौदह मीटर है, तो यहाँ पर क्या हो गया चौवालीस हजार मीटर, मतलब क्या एक, एक हजार मीटर बराबर कितना होता है एक किलोमीटर, तो चौवालीस किलोमीटर हुआ। इकतीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि एक गाड़ी के पहिए की त्रिज्या चौदह मीटर है, पहिया के त्रिज्या दे दिया कि चौदह मीटर है, अट्ठासी किलोमीटर दूरी तय करने में यह पहिया कितने चक्कर लगाएगी, ये रेलवे परीक्षा में पूछा गया है। तो चक्कर बराबर क्या जाने, दूरी बराबर हम क्या लिख पहले देखें कि चक्कर गुने परिधि हो जाए, कितना दूरी तय करा तो कितना चक्कर लगाया और कितना उसका परिधि है, अब गाड़ी का चक्कर उसका परिधि कितना है, तो दूरी कितना लगा रहा है अट्ठासी किलोमीटर, मतलब क्या अट्ठासी गुने एक हज़ार, क्योंकि यहाँ पर मीटर में दिया हुआ है, और परिधि दो गुने बाईस बटा सात पाई आर होता है और गुने चौदह, तो यहाँ पर कितना लगा रहा है एक हज़ार चक्कर लगा रहा है। एक दो क्वेश्चन इसी पर और देख ले रहे हैं कि एक पहिया चौवालीस किलोमीटर दूरी तय, तो चौवालीस किलोमीटर मतलब क्या चौवालीस गुने एक हज़ार तय करने पर एक हज़ार चक्कर लगाती है, तो दूरी बराबर चक्कर गुने परिधि जानते हैं ना, तो चक्कर बराबर दूरी बटा परिधि, तो हम लोग को परिधि पूछ रहा है, यहाँ पर पहिए की त्रिज्या पूछा है, तो एक हज़ार बराबर दूरी कितना चौवालीस गुने एक हज़ार टू पाई आर, तो टू पाई आर बराबर यहाँ से एक हज़ार से एक हज़ार कैंसिल हो गया, तो टू पाई आर बराबर चौवालीस हो गया, तो दो गुने बाईस बटा सात बराबर चौवालीस, तो बाईस से यहाँ पर क्या हो जाएगा दो खत्म हो जाएगा, दो से दो खत्म हो जाएगा, तो आर बराबर कितना आ गया सात मीटर रेडियस त्रिज्या। अब तैंतीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि अट्ठासी मीटर परिधि वाले किसी वृत्ताकार पार्क के बाहर चारों ओर सात मीटर चौड़ी सड़क बनाई गई है, तो सड़क का क्षेत्रफल पूछा है, मतलब कि हम लोग को इसका क्षेत्रफल पूछ रहा है, ठीक है। तो यदि हम लोग आगे सबसे पहले तो परिधि दे दिया कि अट्ठाईस मीटर है, तो टू पाई आर बराबर अट्ठासी दिया है, तो दो गुने बाईस बटा सात गुने आर, तो बाईस से ही चार मरतबे कट जाएगा, चार से ही दो से दो मरतबे तो आर बराबर चौदह सेंटीमीटर, तो ई जो हो गया यहाँ से यहाँ चौदह सेंटीमीटर हो गया, और ये जो है सड़क का चौड़ाई है सात सेंटीमीटर। तो हम लोग सड़क का क्षेत्रफल निकालना है तो कैसे करेंगे, ये पूरा निकाल के यदि ये पूरा निकाल के आई माइनस कर दें तो हम लोग ये पूरा क्षेत्रफल निकल जाएगा कि नहीं निकल जाएगा? तो क्या पाई आर ई कितना है, ई सात है, आई पूरा चौदह है, तो क्या कह सकते हैं कि चौदह सात इक्कीस सेंटीमीटर और माइनस चौदह सेंटीमीटर, यही ना है। तो बाईस बटा सात गुने इक्कीस का square माइनस चौदह का square, तो इक्कीस प्लस चौदह इक्कीस माइनस चौदह, तो बाईस बटा सात गुने पैंतीस गुना, तो यहाँ सात से सात कट जाएगा, जो भी आएगा वही आंसर हो जाएगा। तो हम लोग को क्या पता चला कि आगे अट्ठासी मीटर परिधि वाले किसी वृत्ताकार पार्क है, बाहर चारों ओर सात मार्क, मतलब कि ये आगे पार्क है, ठीक है ना, और इसका त्रिज्या जो है चौदह सेंटीमीटर है, हम लोग को पता चल गया। अब बाहर सात सेंटीमीटर का ये रास्ता बनाया गया, तो हम लोग ये निकालना है कि इसका क्षेत्रफल कितना है, यही ना। तो क्या करेंगे, ये चौदह प्लस सात इक्कीस का square और माइनस इसका square, तो इसका कितना है चौदह का square कर देंगे तो उसका क्षेत्रफल निकल जाएगा। वैसे करिए आ गया। अब चौंतीस नंबर क्वेश्चन करा कि एक समकोण त्रिभुज की परिमिति तीस सेंटीमीटर, परिमिया परिमाप तीस सेंटीमीटर दे दिया, ठीक है, तथा विकर्ण तेरह सेंटीमीटर, विकर्ण हम लोग को दे दिया कि तेरह सेंटीमीटर है, तो इसका क्षेत्रफल कितना होगा। परिमाप जब तीस सेंटीमीटर है तो लंबाई प्लस चौड़ाई कितना हो जाएगा, पंद्रह के बराबर हो जाएगा। तो लंबाई प्लस चौड़ाई पंद्रह के बराबर है, विकर्ण तेरह के सेंटीमीटर है, तो ये यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा हम लोग को, ये बारह आ जाएगा और ये पाँच के बराबर हो जाएगा। तो क्षेत्रफल जो है कितना हो जाएगा, वन बटा आधार गुने ऊंचाई, तो आधार कितना है बारह और गुने पाँच, तो तीस वर्ग मीटर। रूट अंडर बारह के square आप, आप प्लस पाँच के square, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा तेरह सेंटीमीटर। तो यहाँ पर परिमाप जो है लंबाई प्लस चौड़ाई, तो पाँच और बारह सत्रह, मतलब यहाँ पर चौंतीस देना चाहिए था, ठीक है, मिसप्रिंट हुआ है, तो यहाँ पर सत्रह सेंटीमीटर आ जाएगा लंबाई प्लस चौड़ाई। पैंतीस नंबर क्वेश्चन करा कि एक त्रिभुज की भुजाएं क्रमशः आठ सेंटीमीटर, पंद्रह सेंटीमीटर तथा सत्रह सेंटीमीटर लंबी है, तो इसका क्षेत्रफल कितना सेंटीमीटर होगा। तो यहाँ पर यही हम लोग देख रहे हैं कि ये जो आ जा रहा है समकोण त्रिभुज आ जा रहा है, क्योंकि सत्रह ये पंद्रह है आई आठ है, तो रूट अंडर पंद्रह के square प्लस आठ के square जो होगा सत्रह के बराबर हो जाएगा। तो समकोण त्रिभुज के लिए क्या जानते हैं हम लोग कि वह क्षेत्रफल कितना होता है, वन बटा आधार गुने ऊंचाई, तो वन बटा दो पंद्रह गुने आठ, तो साठ वर्ग मीटर हो जाएगा। छत्तीस नंबर क्वेश्चन करा कि एक त्रिभुज का कार खेत की भुजाएं क्रमशः बीस मीटर, इक्कीस मीटर तथा उनतीस मीटर है। बीस मीटर, इक्कीस मीटर, उनतीस मीटर है। इस खेत में दस रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से फसल काटने का खर्च कितना होगा। मतलब कि खेत है तो इसका दस रुपये प्रति वर्ग मीटर कर के काटेंगे हम तो कितना रुपया खर्च हो जाएगा।
तो ऐसा निकालने के लिए क्या जानते हैं, तो आगे देख लेंगे, चेक कर लेंगे कि यहाँ पर 90 डिग्री बन रहा है कि नहीं। तो इसके लिए क्या करेंगे, रूट अंडर बीस का square और प्लस इक्कीस का square, तो कितना होता है ये उनतीस के बराबर आता है। तो मतलब कि हम लोग जान गए कि समकोण त्रिभुज है, तो वन बटा आधार गुने ऊंचाई, तो वन बटा दो इक्कीस गुने बीस, तो दो सौ दस वर्ग मीटर। तो हम लोग को पता है कि प्रति वर्ग मीटर मतलब कि एक वर्ग मीटर के दस रुपया ले रहा है, तो दो सौ दस के लिए क्या करेंगे, तो दो सौ दस गुने दस मतलब कि इक्कीस सौ रुपया लेगा। यहाँ पर कर रहा है क्वेश्चन सैंतीस नंबर के, एक समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा आठ सेंटीमीटर, तो इसका क्षेत्रफल क्या है, समबाहु त्रिभुज का क्या होता है, त्रिभुज का तीनों भुजा क्या होता है बराबर होता है, तो क्षेत्रफल कितना होता है रूट तीन बटा फोर और गुने भुजा का square, तो रूट थ्री बटा फोर और गुने भुजा आठ गुने आठ, तो सोलह रूट थ्री वर्ग मीटर। फिर से क्वेश्चन दे रहा है कि एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल चौंसठ रूट थ्री वर्ग सेंटीमीटर, इसका प्रत्येक भुजा की लंबाई कितनी है, प्रत्येक भुजा, हम लोग को भुजा पूछा है, क्षेत्रफल कितना दे दिया चौंसठ रूट थ्री, तो क्षेत्रफल बराबर कितना होता है समबाहु त्रिभुज का रूट थ्री बटा फोर गुने भुजा का square, तो रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो जाएगा, चार से ये चौंसठ में मल्टीप्लाई हो जाएगा तो दो सौ छप्पन, तो भुजा बराबर सोलह सेंटीमीटर हो जाएगा। और समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई कितना होता है तो रूट थ्री बटा दो गुने भुजा, ठीक है, और क्षेत्रफल कितना हो जाता है रूट थ्री बटा फोर गुने भुजा का square. अब यहाँ पर कह रहा है एक समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा चार रूट थ्री सेंटीमीटर भुजा दे दिया, तो इसकी ऊंचाई की याद करें, तो ऊंचाई के लिए क्या करते हैं रूट तीन बटा दो गुने भुजा, तो रूट तीन बटा दो गुने चार रूट थ्री, तो रूट थ्री से रूट थ्री मल्टीप्लाई हो जाएगा तो तीन, और दो से ही दो मरतबे कट जाएगा तो दो रूट तीन मतलब दो गुने तीन मतलब क्या छः आ जाएगा। फिर से क्वेश्चन दे रहा है चालीस नंबर के एक समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई आठ रूट तीन सेंटीमीटर, तो उसका क्षेत्रफल कितना होगा, ऊंचाई दे दिया, ऊंचाई आठ रूट तीन है, तो ऊंचाई कितना होता है रूट तीन बटा दो गुने भुजा, तो रूट तीन से यहाँ पर रूट तीन कट जाएगा तो भुजा कितना हो जाएगा सोलह, क्षेत्रफल पूछा है तो क्षेत्रफल कितना होता है समबाहु त्रिभुज का रूट तीन बटा चार गुने भुजा का square, तो रूट तीन बटा चार और सोलह गुने सोलह तो चौंसठ रूट थ्री वर्ग मीटर। इकतालीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि एक वर्ग तथा समबाहु त्रिभुज, एक वर्ग है और यहाँ पे एक समबाहु त्रिभुज है, ये समबाहु त्रिभुज है, समबाहु त्रिभुज का क्या होता है तीनों भुजा बराबर होता है। सम एक वर्ग तथा समबाहु त्रिभुज एक ही आधार पर बनाया गया है, आधार दोनों का सेम है, इनके क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा, तो क्षेत्रफल वर्ग का यदि मान लें कि सब भुजा एक सेंटीमीटर, इसका एक मीटर है, तो वर्ग का क्या होगा एक का square, और समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है रूट थ्री बटा फोर और गुने भुजा का square, तो, तो हम कह सकते हैं तो इधर फोर है, इधर तो एक अनुपात क्या हो गया रूट तीन बटा चार, तो चार इधर के लिए क्या हो जाएगा तो चार अनुपात रूट थ्री हो जाएगा। तो इस तरह से भी ना पता चला कि यदि एक अनुपात और रूट तीन बटा चार है तो इसको चार के खत्म करने के लिए क्या करेंगे, दोनों पट्टी चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, इधर से चार मल्टीप्लाई कर दिए, इधर वो चार मल्टीप्लाई कर देंगे, इधर चार से चार कट गया तो चार अनुपात रूट थ्री आया ना, उसी तरह से हो गया।
क्वेश्चन कर रहा है बयालीस नंबर के एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल 144 सेंटीमीटर वर्ग सेंटीमीटर है, इसकी विकर्ण की लंबाई 18 सेंटीमीटर है, तो दूसरे विकर्ण की लंबाई कितनी है? मतलब कि एक विकर्ण दे दिया, इधर मान लीजिए कि ये 18 सेंटीमीटर है, तो ये पूछ रहा है कि क्या होगा, ठीक है। तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या जानते हैं, वन बटा दो विकर्ण वन गुना विकर्ण टू, तो एक सौ चौवालीस वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्रफल है, तो वन बटा दो, एक वो क्या है अठारह, तो विकर्ण दूसरा क्या हो जाएगा सोलह मीटर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कर रहा है कि एक सम चतुर्भुज की एक भुजा पाँच सेंटीमीटर तथा विकर्ण आठ सेंटीमीटर है, तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा। एक विकर्ण हम लोग को दे दिया कि ई विकर्ण जो है आठ सेंटीमीटर है, तो दूसरा विकर्ण कितना होगा। एक समचतुर्भुज की भुजा यदि पाँच सेंटीमीटर है, एक ये भुजा पाँच सेंटीमीटर है, तो ये कितना के बराबर होगा। ये पूरा जब आठ है तो ये चार के बराबर होगा इतना दूर, तो ये निकालना हो तो कितना होगा। तो एक तरह से हम देख रहे हैं कि यहाँ पर क्या होगा, ये चार है इधर पाँच है, तो ये कितना होगा तीन ही ना होगा, रूट अंडर तीन का square प्लस चार का square बराबर पाँच का square, यहाँ पर क्या होगा नाइन्टी डिग्री बनेगा। तो ये तीन हो गया, तो ये भी तो तीन के बराबर हो गया, तो ये पूरा हम लोग क्या जान गए कि पूरा जो है छः के बराबर है, ये पूरा कितना के बराबर है तो आठ के बराबर है। तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या था वन बटा दो विकर्ण गुने वन गुने विकर्ण टू, तो वन बटा दो आठ गुने छः, तो चौबीस वर्ग मीटर। चौवालीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि एक समलंब चतुर्भुज की समांतर भुजा क्रमशः तीस मीटर तथा पचास मीटर, मतलब कि एक भुजा ये जो है नीचे वाला तीस मीटर है, आई जो है पचास मीटर है, तथा इन भुजा के लंबवत दूरी, तो ये हो गया समचतुर्भुज, और लंबवत दूरी जो है एक सौ तीस मीटर, मीटर, मतलब कि ये जो है एक सौ तीस मीटर है, तो इस चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा। तो हम लोग ऐसा निकालने के लिए क्या जानते हैं कि वन बटा दो ये नीचे वाला भुजा और प्लस ऊपर वाला भुजा, दोनों भुजा का योग आमने सामने वाले को और गुने ऊंचाई, तो वन बटा दो तीस प्लस पचास और गुने एक सौ तीस, तो बावन सौ वर्ग मीटर। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन करा कि एक घोड़े चालीस मीटर लंबे तथा तीस मीटर आयताकार, मतलब ये क्या है चालीस मीटर है पूरा और ये पूरा तीस मीटर है, ठीक है ना, ये पूरा चालीस मीटर है, चालीस मीटर लंबे तथा तीस मीटर आयताकार घास के मैदान के एक कोने पे गाड़ी हुई खूंटी, यहाँ पर खूंटी गाड़ा गया, चौदह मीटर लंबे रस्से से बंधा हुआ है, मतलब यहाँ से ये चौदह मीटर लंबे रस्से से बंधा हुआ है, तो घोड़े खेत के कितने क्षेत्रफल तक चढ़ सकता है, मतलब ये जो है कितने क्षेत्रफल तक चढ़ सकता है, मतलब ये हम लोग को चाप पूछ रहा है, तो ये क्षेत्रफल जो होता है पूछ दे तो त्रिजखंड का क्षेत्रफल, ये क्या हो गया एक त्रिजखंड हो गया, तो थीटा बटा तीन सौ साठ गुने पाई बटा आर square, तो यहाँ पर थीटा कितना बना रहा है ये नब्बे डिग्री ही ना बना रहा है, तो नब्बे बटा तीन सौ साठ गुने पाई आर square, तो पाई बासठ बटा सात, अच्छा ये कितना है चौदह सेंटीमीटर, रेडियस तो चौदह सेंटीमीटर है, तो चौदह गुने चौदह एक सौ चौवन वर्ग मीटर हो जाएगा सॉल्व करने पर। आज के लिए इतना ही। यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you.